नमस्कार, आप देख रहे हैं Yugcharan और मैं हूं आपके साथ खुशबू सिंह। आइए नजर डालते हैं राजस्थान से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। प्रदेश सरकार के स्कूलों में सूर्य नमस्कार कराने के निर्णय को हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। हाईकोर्ट में आज इस मामले की सुनवाई हुई। जस्टिस महेंद्र गोयल की अदालत में मामले की सुनवाई करेगी। एआईएमआईएम के प्रदेश महासचिव कासिफ जुबैरी और अन्य के हाईकोर्ट में सरकार के निर्णय के खिलाफ याचिकाएं दायर की है। याचिकाओं में कहा गया कि राज्य सरकार का स्कूलों में सूर्य नमस्कार कराने का निर्णय गैर संवैधानिक है। ये संविधान के आर्टिकल 25 का उल्लंघन करता है। आर्टिकल 25 में हर व्यक्ति को धर्म की स्वतंत्रता दी गई है। सरकार का यह आदेश व्यक्ति की धार्मिक स्वतंत्रता का हनन है। इसे रद्द किया जाए अथवा इसे अनिवार्य रूप से लागू नहीं करके ऑप्शनल रखा जाए। हाईकोर्ट में याचिका के सवाल पर शिक्षा मंत्री मदन दिलावर ने कहा कि मुझे इसकी जानकारी नहीं है, लेकिन सूर्य नमस्कार धार्मिक क्रिया नहीं है। उन्होंने कहा कि विश्व के कई देशों ने इसे स्वीकार किया है, इसलिए 21 जून को योग दिवस मनाया जाता है। सूर्य नमस्कार एक तरह का सर्वांग योग है, इसमें सभी तरह के योग समाहित है। पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी राजस्थान से राज्यसभा के लिए नामांकन दाखिल करने के लिए जयपुर पहुंची। उनके साथ राहुल गांधी और प्रियंका गांधी भी पहुंचे हैं। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की सीट खाली हो रही है। अब सोनिया गांधी राजस्थान से राज्यसभा के रास्ते संसद पहुंचेंगी। इससे पहले सोनिया गांधी लोकसभा की सदस्य रही हैं। पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के राज्यसभा नामांकन के दौरान प्रस्तावक पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा, नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली सहित कई वरिष्ठ विधायक मौजूद होंगे। राजस्थान कांग्रेस के सभी विधायक भी जयपुर पहुंच चुके थे। सभी को दो दिन तक जयपुर में रहने को कहा गया था। नामांकन फॉर्म भरकर सेट तैयार कर लिए गए थे। नामांकन फॉर्म के साथ 10 विधायकों के प्रस्तावक और समर्थक के तौर पर हस्ताक्षर करवाए गए थे। राजस्थान के कोटा में आत्महत्याओं का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है। पुलिस ने जानकारी दी कि संयुक्त प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे एक 16 वर्षीय छात्र की मंगलवार को राजस्थान के कोटा जिले में आत्महत्या कर ली। इस साल कोटा में तीसरी घटना है। कोटा के पुलिस उप अधीक्षक भवानी सिंह ने कहा कि छत्तीसगढ़ के छात्र ने कोटा के महावीर नगर इलाके में अपने होटल के कमरे में एक कदम उठाया। अधिकारियों ने बताया, सोमवार रात को छत्तीसगढ़ के एक छात्र ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। छात्र दो साल से कोटा में रहकर जेईई की तैयारी कर रहा था। संयुक्त प्रवेश परीक्षा मेंस का परिणाम सोमवार रात को घोषित किया गया। इसके तुरंत बाद छात्र ने आत्महत्या कर ली। डीएसपी भवानी सिंह ने कहा कि छात्र कोटा में एक छात्रावास में रहता था और बारहवीं कक्षा का वो छात्र था। आज सुबह जब उसके माता-पिता ने उसको फोन किया तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। इसके बाद हॉस्टल के वार्डन को इसकी जानकारी दी गई, जिसके तुरंत बाद धक्का देकर उसके कमरे का गेट खोला गया, जहां छात्र पंखे से लटका हुआ पाया गया।
राजस्थान में आज बजरी कारोबारी meghraj सिंह के ठिकानों पर ईडी ने छापेमारी की। सिंह के जयपुर और उदयपुर समेत कई शहरों में स्थित ठिकानों पर कार्यवाही की गई है। कार्यवाही में विभाग की जयपुर और दिल्ली की टीमें शामिल हैं। इस दौरान कई बड़े खुलासे होने की संभावना जताई जा रही है। बता दें कि 2020 में सियासी संकट के वक्त meghraj सिंह के जैसलमेर स्थित सूर्यगढ़ होटल में भी कांग्रेस नेताओं की बाड़ेबंदी की गई थी। जानकारी के अनुसार मेघराज और गड़ानी ग्रुप पर आज सुबह चार बजे से ईडी की टीमें छापेमारी कर रही हैं। जयपुर में 200 फीट बाईपास के पास मुख्य ऑफिस वैशाली नगर स्थित मेघराज आवास, पानीपेच चौराहे के पास बजरी कार्यालय पर कार्यवाही की जा रही है।
परिवहन मुख्यालय में हड़कंप तब मच गया जब मुख्य सचिव सुधांश पंत औचक निरीक्षण करने पहुंचे। कार्मिक बड़ी संख्या में गैर हाजिर मिले।
कार्मिक बड़ी संख्या में गैर हाजिर मिले। फाइलों का रखरखाव भी मुख्य सचिव को सही नहीं मिला। आपको बता दें कि मुख्य सचिव सुधांश पंत ने परिवहन मुख्यालय का आज औचक निरीक्षण किया। परिवहन भवन में दूसरी फ्लोर पर अलग अलग कमरों का निरीक्षण कर रहे हैं। इस दौरान जिन कमरों में टेबल पर फाइलें नहीं मिल रही हैं, उन सभी फाइलों की मौजूदा अधिकारियों से सुधांश पंत जानकारी ले रहे थे। कुछ फाइलों की सीएस ने भी फोटो और कर्मचारियों से फीडबैक लिया। इस दौरान पूरे परिवहन भवन में खलबली का माहौल देखा जा रहा था। कुछ लेट लतीफ अधिकारी परिवहन भवन में इधर से उधर दौड़ रहे थे।
ऐसी तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ Yugcharan पर। तब तक के लिए नमस्कार।